आज जिस रेसिपी का मैं आपके शेयर करूँगी मतलब आज जिस सबजी का रेसिपी मैं आपके शेयर करूँगी आप लोग साइद कोई-कोई है देखके समझ पा रहे हैं और कोई की समझ नहीं पाएंगे पट इस सबजी को बहुत सरे लोग है खाना पसंद नहीं करते बट यह हमारे हमगे लिए बहुत अच्छा होता है ने हमारे है बहुत सरी से जगह में गर्मी पड़े गयी है भाद यहे성 किसी किसी बच्राइक को तो लिए एक सब के बाद हमारा मुग का टेस्ट बिगार जाता है तो मुग का टेस्ट बिगार जाता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है ऐसा कुछ सबजी अच्छा हो ऐसा खणा चाहिए तो मुग का टेस्ट भी आ जाएगा आपका हेल्थ के लिए भी अच्छा होगा क्यूंकि य लुक्षान करते हुआ आज का ρेसिपी मैं स्टार्ट करते हुआ आप वेलकॉम करते हुए मेरे के डेकां करेला ले लिया कैसे कटना है क्यूंकि मैं गच खेती क्रत इससराइ क्यों मैंने सोचा आपको दिखाना चाहिए क्युक्कि यह बिना मसाले के होगा और बहुती कम तेल में बनेगा तो थोड़ा समय आपको दिखा देती हूं और थोड़ी से डिप्रेंट का इम्रब तो देखिए ऐसे गुल-गुल करके काट लिया काटने के बाद क्या करेंगे बीच में से 2-3 को एक जागा करके बीच में से ऐसे हापमुन साइज में का आपको बैसे लगे आपका जो ग्राउंड से अपने काट किया पहले वह थोड़ा मोटा है तो थोड़ा पतला करके भी कर सकते हैं बट ऐसे करके कर के तो यह सबजी के लिए बहुत आशान होगा क्योंकि हमारा सबजी जल्दी पकेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा क क्योंकि मैं मसाले नहीं दूंगी नाके बरबर और पानी नहीं यूज करूंगी क्यूंकि यह करिला और आलू का एक भजी टाइप होगा जो सुखे सब्जी होता है ऐसे होगा सो इसलिए देखे मैं पुरीप कर लेको ऐसे करके कट लिया कुल्गुल करके और बीच में एक ची पहले दोनों सब्जी को अच्छे से दो लिया पीछे वाला पुर्शन थोरा खारापता इसलिए मैं माइनस कर दिया उसको आलू को ऐसे पहले गोल-गोल करके एक दम बहुत ज़्यदा पतला करने के जोरुरत नहीं क्यूंकि करेला के साथ हमें इसको मतलब एक सामान काटना जड़ोरा टैंस का बीच में से लंबंभा-लंबा ऐसे करके काट लगा लिए देखिए आ यहां बीच में को दिखा देता हूं एसा करके करेलो कर ला और अलु को तो पुरी आलु को मैं एसे करके कट लूंगी सब्जी का इक तरिका सब megetिकर मालूम है बट जिसको मालूम नह उसको मैं बोले हर सब्जी का एक एक कटने का तरीका होता है नहीं तो क्या होता है सब्जी पकने में जितना टाइम लगता है और खाने के टाइम भी अच्छा नहीं लगता और सब्जी को दिखने में भी अच्छा नहीं लगता तो सभी सब्जी का कटने का एक तरीका होता है कि बीचें करेंगे रहा हिए। तुरह करें। मैं मत Profile कүह था सब्सक्राइव क्लिया थेलर जार शेल चेहँं, युग्णी सो प्राइव तरक हैं सब्सक्राइव घी λेंट, कट के मत दी जहां दिखाड हो इसे के लिए सब्सक्राइब कोषिज कि तो आपका जैसे मैं बुला रेसिपी आच्छा होगा और खाने में भी आच्छा होगा और cooking टाइम भी आपको जल्दी हो जाएगा देखिए मैं काट लिया सभी सब्जी को मैं काट के देखिए जो रेसिपी है ना आपको चाओल के साथ बहुत अच्छा लगेगा और जिसे थ इसको एक प्लेट में ले लेती हूं यह सीजन में एक बार कड़के खाईए्ट जो नहीं खाता थोड़ा करेला वो भी खाएगा, क्यूंकि ये एक तम जो करबा होता है, करबा के डर से बहुत सरे लोग खाना नहीं जाते, बहुत आच्छा होगा, क्यूंकि मैं पानी बिल्कुल नहीं उस करूंगी, करेले में पानी देने से थोरा करबापन जादा हो जाता है, तो ऐसे करके मैं आज सरसोका तिल में करूंगी, ऐसे नहीं, मेंडेटरी, आपको भी सरसो का तिल में करना, क्या कमें, कोई भी सब्छी का का सब्सक्राद कनंद soup कर दोखे, से गारम करके मैं फस्ट क्या करूंगी जो ग्रीन चिली में लिया था स्लिट करके रखा उसको मैंने दे दिया और थोड़ी सी मैं दे दूंगी कलोंजी कलोंजी आप सभी को मोसली पता है कलोंजी हमारे हेल्थ के लिए भी आचा होता है पेट के लिए भी आचा होता है और बा चलाने के बाद मैं नेक्स टेप में जाओंगी हो गया थोड़ी देजस्ट मतलब थोड़ा साफ्ट होना है थोड़ा सा पांस से टेंट सेगंड इसको फ्राइ कर लीजिए उसके बाद आलू करेला मैंने दोग के रेडी करके रखा उसको भी दे दूँगी देखिए अलू और करेला को मैं दे दिया अभी नेक्स टेप में जाएंगे सब्जी को बनाने के बहुत इजी बन जाता है इसको बनाने में कटना मैंने दिखा दिया कैसे कटना है बनाने में थोड़ी सी मतलब स्लो में पकता है क्यूंकि हम इसमें पानी उज नहीं करेंगे ल किजिए तो नमक दे दिया और दे दूंगी मैं हल्दी नमक हल्दी और कुछ भी मसाला नहीं चाहिए देखिए हो गया अभी इसको भी मिक्स कर दूंगी मिक्स करके मैं इसे थोड़ा थोड़ी दे इसको चला लूंगी थोड़ा खुले में मेडियम आच में इसको पका पाँच मिट में क्या होगा इसका पानी थोड़ा रिडूस होगा और सीम में कर दूझा है जो पानी रिडूस हो जाएगा उसेमें यह और बुच चल में ऐसेरे बाद उसको यह बाल बार बाद CV बार फ्या deva 003 004 26 Gothic अधी फानी 12 आई इस लिदा शयो पाद 54 ऑद 5-20 NICK अब मैं आपको दिखा देतु आलू और करेला मेरा 70% करीब पाग गया देखिए मेरा आलू बोईल हो गया जो करेला है वह भी बोईल हो गया तो क्या करेंगे अभी जो लसुन मैंने रेडी करके राखता समयास करके वोब दे दिया इस टाइम में देना है लसुन को पहले मत द करूंगी और अभी क्या करेंगे इसको थोड़ी दे चला दिया जो लसुन दिया बहुत अच्छा है खुछबू आएगा विनी विनी लसुन फ्राय होने का थोरा सा मैं नॉर्मल लेचिली पाउडर दे दिया और कलर के लिए मैं दे दिया थोरा से कर्चमी लेचिली देखे मैं चला लिया इसको फिर से 2-3 मिनिट के लिए धग देजिए सेम करके आज को सेम कर दीजिए नहीं तो नीचे जल जाएगा क्यूंकि वसाला भी नहीं है पानी भी नहीं है तो पानी यूज मत कि जिए जैसे यह भाप में भग जाएगा हो गया देखे तीन में हो गया जलने का जैसा बट जड़ी मत यह ऐसा ही होगा बीच में जब लस्ट में देखिएगा कड़ाय छोड़के आ जाएगा तभी आपको सोचना है कि आपका करेला पक गया पूरी तरह तयार है इस रेसिपी के लिए थोड़ा सा इसलिए स्प्रेट कर दीजिए करेला का लोक्स हुआ ऐसा ब्राउन ब्राउन हो गया तभी सोचना है आपको हमारा करेला हो गया देखिए पूरा कड़ाय छोड़ रहा है अभी क्या करेंगे थोड़ी देच चला के मैं इसको कर दूंगे सार्व हो गया हमारा करेला का सबजी ऐसे करके बर खाएए और हमारे रेसिपी को थोड़ा सा शेयर कीजिए और अभी मेरे चैनल में आप नए हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाए और बेल बटन जो होता है उसे थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए तक आप लोगों को मालूम परें कौन सारे से मैं कब आपलोड करती हूँ और फेस्बुक विवर्स के लिए रिक्वेस्ट है अभी तक मेरे पेज को फॉलू नहीं किया तो प्लीज फॉलू दा पेज तक आप लोगों को भी पता चले मैं काउन सा रेसिपी कब आपलोड करती हूँ और मेरे रिक्वेस्ट से एक बार इसे बना के खाई है आप लोग हुआ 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 हुआ